टीम इंडिया को इंग्लैंड के खिलाफ दूसरा टीट्वेंटी मैच जिताने वाले जस्प्रीद बुमरा की हर तरफ तारी फो रही है ये बुमरा का आखरी ओवर ही था जिसने टीम इंडिया को दूसरे मैच में जीत दिला कर सिरीज में बराबरी दिलाई लेकिन जरा याद कीजिए ये वही बुमरा है जो पहले टीट्वेंटी मैच में इंग्लैंड के खिलाफ नो बॉल और फ्री हिट पर जो रूट को बोल करने के बाद फैंस के निशाने पर आ गए थे जी हाँ तेज गेंदबाज जस्परीत बुमरा बड़े ही शान्त स्वभाव के और कम बोलने वाले शक्स हैं लेकिन कुछ दुनों पहले वो सोशल मीडिया पर च्छा गए थे हाला कि उनके सोशल मीडिया पर च्छाने की वज़ा अच्छी नहीं थी क्योंकि बुमरा फैंस के गुस्से का शकार हो रहे थे फैंस बुमरा पर गुस्सा उतार रहे थे क्योंकि टीम इंडिया का ये युवा तेज गेंदबाज एक गलती कर बैठा था बुमरा से एक गलती हुई थी कानपुर में इंगलाइन के खिलाफ खेले गए पहले टी-20 मैच के दोरान दरसल पहले टी-20 मैच में इंगलाइन की पारी के 17 वे ओवर में बुमरा ने चौती और पांचवी गेंद पर जो रूट को बोल्ड कर दिया था लेकिन चौती गेंद फेकते वक्त बुमरा का पैर लाइन से बाहर निकल गया और अमपैर ने उसे नो बॉल करार दिया था और पांचवी गेंद को बल्लिबास ने फ्री हिट के तोर पर खेला इन दोनों ही गेंदों पर जो रूट बोल्ड हो गए थे उन पर क्रिकेट के नियमों के मताबिक उन्हें आउट नहीं दिया गया और टीम एंडिया मैच हार गई और इसी वज़े से बुमरा फेंस के गुस्से का शिकार हो गए थे फेंस ने ट्विटर पर बुमरा को काफी ट्रोल किया था हाला कि दूसरा मैच जीत कर बुमरा एक बार फेंस से हीरो बन गए है एनमेफ न्यूस के रपोर्ट